पर मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है ऑपोजिशन से है कि अगर मोदी नहीं तो कौन?
अंजना जी बेहतर होंगी, कम से कम झूठ तो नहीं बोलती हैं। बात नहीं है।
अपने नेता से ज्यादा क्षमता आप मुझमें देखते हैं, ये तो चिंता की बात होनी चाहिए कांग्रेस के लिए।
लोग तो, मैं कहता हूं इन्होंने कहा देश में कौन,
जब आप जानते हैं कि अडानी ने ये सब गलत तरीके से किया तो उसी अडानी के इन्वेस्टमेंट को आप राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कैंसिल क्यों नहीं करते सर?
तो इन्होंने कहा अडानी को सब दे दिया, कोयला उनको दे दो, बिजली उनको दे दो, पोर्ट उनको दे दो। बिजली किसने दी? राजस्थान ने। कोयला किसने दिया? छत्तीसगढ़ ने। पोर्ट किसने दिया? अभी ये महाराष्ट्र विकास अघाड़ी बताई चुके हैं, और केरल ने। भाई ये सब तो जो तुम नाम ले रहे थे वो अपने लिए ले रहे थे कि हमारे लिए ले रहे थे, ये तो बता दे।
दोस्तों आगे इस डिबेट के अंदर आप देखोगे alok sharma जो कि कांग्रेस के प्रवक्ता है वो इस डिबेट के अंदर कुछ ज्यादा ही उछल कूद कर रहे थे और बोल रहे थे कि भैया बीजेपी ने अडानी को पूरा देश बेच दिया, कोयला बेच दिया, ये बेच दिया, वो बेच दिया, फलाना बेच दिया, ढिमकाना बेच दिया, हमें बेच दिया, तुम्हें बेच दिया, सबको बेच दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। तो, तो दोस्तों आगे डिबेट बड़ी शानदार होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी जरूर से करके जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सर आपसे सवाल है, राजस्थान में बजट पेश हुआ, उसमें अशोक गहलोत ने पुराने बजट के तीन पैराग्राफ पढ़ दिए, क्या इस सीरियसनेस के साथ वो 2024 लड़ेंगे आप?
मैं मानता हूं गलत हुआ, नहीं होना चाहिए। मुख्यमंत्री हैं, आपको पता होना चाहिए।
तो जैसे आप कह रहे हैं कि अडानी पे जांच होनी चाहिए, होनी चाहिए, पर मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है ऑपोजिशन से है कि अगर मोदी नहीं तो कौन?
साइड
2024 में कोई ऐसा है जो कि मोदी के अगेंस्ट सिंगल प्रेजेंस लेके लड़ सके? बताएं।
मोदी के अगेंस्ट अंजना जी है ना,
नहीं, मोदी नहीं तो पहचान कौन?
अंजना जी बेहतर होंगी, कम से कम झूठ तो नहीं बोलती हैं। देश का प्रधानमंत्री अगर सारा दिन झूठ बोलता है, झूठ बोलकर देश को गुमराह करता है, चुनाव से पहले भी और चुनाव के बाद भी, तो मैं समझता हूं मोदी जी से बेहतर बहुत लोग हैं इस देश के अंदर, 140 करोड़ लोग हैं।
अब उसके सवाल का जवाब दीजिए। नहीं, वो वो पूछ रही है विपक्ष का कौन सा नेता है जो उनको चुनौती देगा?
मैं कहता हूं विपक्ष में सैकड़ों लोग ऐसे हैं जो मोदी जी से बेहतर प्रधानमंत्री नहीं है।
कौन? राहुल जी का नाम क्यों नहीं लेते आप?
मैं वापस आता हूं, मैं वापस आता हूं, मैं, मैं, मैं,
राहुल जी का नाम क्यों लेने में हिचकिचा रहे हैं?
ये गंभीर डिबेट हो रही है, विडंबना है, गंभीरता है ये।
मैं फिर कह रहा हूं, कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस पार्टी के जो कैंडिडेट हैं वो स्वाभाविक है, माननीय राहुल गांधी जी हैं।
एक सेकंड प्लीज। हाँ हाँ, तो आप नाम लेते सीधा, जैसे उसने पूछा था राहुल गांधी बोलते, इतना घूम फिर के आए सर।
लेकिन देखिए, देखिए मैं फिर कह रहा हूं, लोकतांत्रिक, लोकतांत्रिक प्रक्रिया में सांसद अपने नेता को चुनते हैं। हम बार बार कह रहे हैं, बीजेपी से बड़े मोदी, मोदी देश से बड़े, मोदी सबसे बड़े, और सबसे बड़े अडानी।
सबसे पहले तो हिचकिचाहट हटानी पड़ेगी। अपने नेता से ज्यादा क्षमता आप मुझमें देखते हैं, ये तो चिंता की बात होनी चाहिए कांग्रेस के लिए।
हिचकिचाहट नहीं है। लोग तो, मैं कहता हूं इन्होंने कहा देश में कौन, मैंने कहा देश में सब है।
ठीक है, अगला सवाल।
इन्होंने देश का सवाल पूछा,
हाँ
तो मेरा सवाल आलोक जी से है, जो आप अडानी अडानी कर रहे हैं, आपका एजेंडा क्या है? आप क्या इस इशू में मोदी जी को घेर के वोट खरीदना चाह रहे हैं कि, कि आप सच में जांच चाहते हैं? और अडानी को कॉन्ट्रैक्ट आपकी सरकार में भी मिला था, तो अगर वो इलीगल नहीं था तो ये इलीगल कैसे हो गया?
ठीक, ठीक।
तब जांच नहीं हुई तो अब कैसे?
किसी बिजनेसमैन के खिलाफ है ना अडानी के खिलाफ है।
बोल लीजिए पहले।
गलत तरीके से, एक मिनट मैम, एक मिनट, आप,
नहीं, नहीं, पर एक सवाल मुझे पूछने दीजिए, उसी में बताइए, ये ये सवाल ये बच्चे हर कांग्रेस वाले से पूछ रहे हैं, इसका जवाब आप, आप ही दे सकते हैं।
मैं मैं उत्तर दे रहा
आपने कहा ना मॉरिशस की शेल कंपनीज के जरिए पैसा का और अपने शेयर्स को इन्फ्लेट किया, यही आरोप है।
हूं।
जब आप जानते हैं कि अडानी ने ये सब गलत तरीके से किया तो उसी अडानी के इन्वेस्टमेंट को आप राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कैंसिल क्यों नहीं करते सर? अगर अनैतिक प्रक्रिया से कोई भी बिजनेसमैन काम कर रहा है तो गहलोत जी क्यों उनके साथ गलबहियां कर रहे हैं?
देखिए, मुझे लगता है किसी भी बिजनेसमैन को अधिकार है वो अपना बिजनेस करे, लेकिन सरकार जब पार्टी बनकर मोदी जी जैसे लोग ठेके दिलवाते घूमेंगे, हमें इस पर आपत्ति है।
ठीक है,
हमें इस पर आपत्ति है कि जब एसबीआई की बात की जाती है, जांच कर रही है और एसबीआई कहती है कि क्या इन्वेस्टमेंट करेगा उसको हम आने वाले वर्षों में देखेंगे, हमें आपत्ति इस पर है कि देखिए कैंसिल नहीं कर सकते, कैंसिल नहीं कर सकते, नहीं कर सकते।
मतलब आप कैंसिल नहीं करेंगे इन्वेस्टमेंट? करिए ना सर, खत्म कीजिए। नहीं कर सकते। सुधांशु जी वो कह रहे हैं राम मंदिर के लिए पैसा कहां से आ रहा है?
एक मिनट, एक मिनट मैम, एक मिनट, हम तो एक मिनट, अंजना जी, अंजना जी सवाल का दूसरा भाग था कि जांच तब क्यों नहीं हुई।
अगर लोगों के लिए, नौकरियों के लिए पैसा।
हम तो कह रहे हैं कांग्रेस के कार्यकाल की भी जांच करा लीजिए ना, दूध का दूध और पानी का पानी होने दीजिए।
ठीक है, ठीक है सुधांशु जी
हाँ, आ, मैं ये बात बताना चाहता हूं, राम मंदिर के लिए 35 साल से पैसा इकट्ठा हो रहा है। श्री राम जन्मभूमि न्यास से जब 9 नवंबर 1989 को शिलान्यास हुआ था, उसके साथ ही पैसा इकट्ठा होना शुरू हो गया था। दूसरी बात, अब हम कोविड से निकल के बाहर आ रहे हैं, इसीलिए हमने आपको बताया कि अब 6% ग्रोथ रेट, हम दुनिया में इस समय बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में इकलौते देश हैं जहां ग्रोथ रेट ऊपर है और इन्फ्लेशन रेट नीचे है। अन्यथा जी सेवन है, जी ट्वेंटी कोई कंट्री बता दें जहां पर की ग्रोथ रेट इन्फ्लेशन रेट से ऊपर हो। एक बात इनका जवाब दे दूं, इन्होंने कहा अडानी को सब दे दिया, कोयला उनको दे दो, बिजली उनको दे दो, पोर्ट उनको दे दो। बिजली किसने दी? राजस्थान ने। कोयला किसने दिया? छत्तीसगढ़ ने। पोर्ट किसने दिया? अभी ये महाराष्ट्र विकास अघाड़ी बताई चुके हैं, और केरल ने। भाई ये सब तो जो तुम नाम ले रहे थे वो अपने लिए ले रहे थे कि हमारे लिए ले रहे थे, ये तो बता दें। दूसरी बात, इन्होंने कहा, इन्होंने कहा एक मिनट, इन्होंने कहा शेल कंपनी की बात, तो मैं
क्या कोयला राज्य सरकार अकेली दे सकती है?
जल्दी से।
पूछना चाहता हूं कि भाई शेल कंपनी का आधार क्या है? अगर भारत के रेगुलेटर को नजर नहीं आ रही है तो आपको जिस आधार पे, जिस हिंडनबर्ग के आधार पे कह रहे हैं वो तो अपने ही देश में आरोपित हो चुका है। और इसलिए मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि हकीकत क्या है कि इनके सामने स्थिति यह है कि ये एक कहावत होती है, वो, वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा तो फिर उसका अर्थ बता देता हूं। देह ने जे खायो जेबरी को सांप रे, मतलब एक रस्सी है वो सांप नजर आने लगे किसी को, तो ये उसका मानसिक भ्रम है। अब वो कहे सबसे सबसे समझ जाओ समझ जाओ, सांप काटने वाला सांप काटने वाला है। अब कोई मानने को तैयार नहीं हो, कह रहा भाई तुम किसी प्रकार से मति भ्रम में पड़े हुए हो, मगर ये उस सांप रस्सी को सांप मानकर खुद तो बैठे ही हैं और कह रहे हैं पूरा देश मान ले। पूरा देश की आंखें बहुत साफ खुली हुई हैं, उसे नजर आ रहा है कि क्या खतरा है और किधर से खतरा है। खतरा इधर
हमारा सवाल।
छो, छोटे छोटे।
से है कि उधर पार से है।
दोस्तों कांग्रेस की हमेशा से यही आदत रही है, वो हर डिबेट में आती है तो अपनी बेइज्जती करवा के ही जाती है। उनके पास तर्क नहीं होते, बातें करने का सहूलियत नहीं होती, पता नहीं क्या बकवास करते रहते डिबेट के अंदर आके, ऐसी बातें करते हैं जो एग्जिस्ट ही नहीं करती। ऑडियंस ने बजा दिया, anjana om kashyap ने बजा दिया, बची कुची कसर sudhanshu trivedi जी ने निकाल दी, फिर भी अपनी बेइज्जती करवाने में लगे हुए हैं। ये बताने के लिए तैयार नहीं है कि भैया उनका सबसे पॉपुलर नेता कौन है, इनको यही नहीं पता राहुल गांधी इनका पॉपुलर नेता है कि नहीं है। मतलब बकवास करे जा रहे हैं डिबेट के अंदर और अपनी बेइज्जती पे बेइज्जती, बेइज्जती पे बेइज्जती, बेइज्जती पे बेइज्जती, बेइज्जती पे बेइज्जती करवाए जा रहे हैं। पता नहीं क्या है यार इनका, मतलब कब ये, कब इनमें दिमाग आएगा और कब ये ऐसे लेवल पे पहुंचेंगे कि भैया मोदी जी को टक्कर दे सके। और कुछ है नहीं इनके पास बोलने को, तो बस अडानी ने ये बेच दिया, अडानी ने वो बेच दिया, अडानी ने ये बेच दिया। कांग्रेस कांग्रेस राजस्थान में अडानी को फैसिलिटी दे रही है उसके बारे में बात नहीं करेगी, केरल में उन्होंने फैसिलिटी दे रखी है अडानी को उसके बारे में बात नहीं करेगी, झारखंड में दे रखी है उसके बारे में बात नहीं करेगी, लेकिन मोदी जी ने पूरा देश बेच दिया। दोस्तों इसी के साथ ये डिबेट समाप्त करता हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे ऐसे वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।